मारूती सुजुकी 800 एफ्रेंस और इस गारी के अंदर एंजिन चेक का लाइट ब्लिंक हो रहा है और गारी के अंदर पिक अप ड्रोप है और मिस्फार हो रहा है एंजिन आइडलिंग रपीम के अंदर एंजिन वाइब्रेशन हो रहा है जो इस तरीके से पावर होना चाहिए इस तरीके से इस गारी के अंदर पावर नहीं है तो एंजिन चेक का लाइट भी ब्लिंक कर रहा है तो पेले जाके उसको चेक करने वाले मारुति सुजुकी अल्टो एफ्ञेंस पेट्रोगारी और सी आफ्टर मरकेडे तो इस गारी के अंदर गारी चाल गोने के बाद यहां इंजिन के अंदर जब चलाते हैं तो पीकप ड्रोप हो जा रही है और थोड़ा सा वाइबरेशन भी है आए तो गारी को स्कैन करने वाले है अक और न Kästrand सकते जो गारी स्टार्ट है और इंजिन लाइट कभी कभी चला जा रहा हूं कभी वापीस आ जा रहा है मैं ट्राइल लेकर आया हूं फ्रेंडिस गारी का और अभी गारी स्वाप पर खड़ी है आप गारी स्टार्ट है और यहां पर एंजिन जे का लाइट नहीं आ रहा है आप देख सकते हो तो देर के बाद में रेस दूंगा तो अपने आप आएगा कि जो लाइट ब्लिंक कर रहा है तो इसको करने वाले स्कैनिंग हम करते हैं कि तो पी-0301 सिलिंडर 1 मिस्पायर डिटेक्टेर तो यह वन नंबर का पिस्टन बिस्पायर बता रहा है तो यह लेकिन सबसे पेला रीजन उसका स्पार्क प्लग और उसका कोयल है उसको सबसे पहले धीक है क्लीन करता हूं क्लियर फोल्ट कोड सक्सेस हो गए लेकिन थोड़ी देर के बाद अभी उसका तो यहां पर फिर से लाइट आ जगा है और मैं यहां पर फिर से एक पार कोड़ देखता हूं कि तो वही है तो वन नमबर का पिश्टन देखने वाले हैं कि आप देख सकते हैं कितना हिल रहा है फड़ाचा मैंने यहां पर निकाल हुआ है एर क्लीनस कि अगरा पिश्टन देख लिए तो इसका कोईल निकाल के देख चेक करने वाले सबसे पहले ज्यादा तो इसके अंदर प्रोब्लिम रहते हैं ऐल्टो आंट्रों के अंदर Allen निकालता हूँ ये खाथ से काम नहीं हो रहा है तो यह Łळी निकाल दिया यह है यहां से फटा हुआ है थोड़ा सा बूबी उसका Smell भी ख़राब आ रहा है जैसे जल गया है इस तरीके से आप है यहां से आऋ देख सकतक 一कब्य हो चुका है तो यह फट गया है कोई तो न्यू कोई डालने वाले फ्रेंस तो हो जाएगा जब स्टार्ट होती तो यहां से फिर्स सोट हो जाता यह कोई इसे हो जाता है तो यहीं न्यू कोई डाल के चेक करते हैं फ्रेंस यह न्यू कोई लेके आया हम यह इस्टोल करने वाला है तो यह प्रेंस न्यू कोई लेके आया है अब लगा दें अब लगाना बागी है कोई लगा दिया गारी को करता है स्टार्ट एसा फिटिंग किया हुआ है कर स्टार्ट है फ्रेंस में एक्षिलेटर दे रहा हूँ कोई दिक्कत नहीं घारी के अंदर पहले गारी के अंदर गारी दब जाती दिवाइब्रेशन होता था और गारी पीकप भी नहीं करती थी और यहां पर लाइट ब्लिंक करता था का टो पो गारी अब फिर सम एक बार क्लियर पोल्ट करकर चेक करते हैं कि अब कि अब उके अब यह फोल्ट को इडिटी से नहीं हो टोड़ी देर के लिए स्टार्ट रखेंगे लिए ए समीद्पर परफेट है फ्रेंट कि अब सबस्ज़ तोड़ा ज़िक उप दो जाने और चलाने में भी मज़ा नहीं है और एसे वीडियो देखने के लिए अर अगर्ट कोईबी कार है तो आ पोई चेक कर सकते हो एसरा है श्यांज है पर्फेक्ट है पहले चलता ही नहीं था गारी और अभी एसी के अंदर भी चेक करते हम तो अधर की पाउरफूल गारी कि विदिक्कत नहीं है कि अधर के अधर जब गाड़ी दपती है पटा के फोड़ती है तो यह स्पार्क प्लाग और इंगेशन को यह ज्यादा तर प्याल होते हैं तो वह चेक करते हैं अभी लाइड भी नहीं आ रहा है और स्मूथनेस भी हो गया है पीकप भी हो गया है और स्मूथनेस भी हो गया है